दोस्तों, आज की कहानी है बहू हमारे खानदान में पहला बच्चा ससुराल में ही होता है। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। रमा की शादी एक रूढ़िवादी परिवार में हुई थी। उसके ससुर जी एक कॉलेज में वाइस प्रिंसिपल थी और सासू माँ कम पढ़ी लिखी थी। घर में सास ससुर के अलावा एक छोटी ननद और देवर भी थे। यंश रमा का पति दूसरे शहर में नौकरी करता था। वो कभी एक हफ्ते तो कभी पंद्रह दिन बाद ही घर आता था। रमा पढ़ी लिखी नौकरी करने वाली लड़की थी, पर शादी दूसरे शहर में हो रही थी तो उसने यंश के कहने पे कुछ महीनों के लिए ब्रेक ले लिया। रमा, तुम अभी जॉब छोड़ दो, शादी के बाद हम इसी शहर में सेटल होंगे, तुम भी वहीं नई जॉब देख लेना, एक्सपीरियंस तो है ही तुम्हारे पास, या तुम आगे पढ़ना चाहो तो पढ़ भी सकती हो। आज भी यंश के कहे ये सब रमा को याद है, पर शादी को छह महीने हो चले थे। यंश अभी तक उसका अपने साथ नहीं ले जा सका था, क्योंकि यंश की माँ के दिल से बहू को बेटे के साथ भेजने का ख्याल भी कोसों दूर था और यंश चाहता था कि माँ खुद से बोले तो वो रमा को अपने साथ ले जाए, इसलिए चाहते हुए भी अपनी पत्नी को साथ ले जाने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। रमा की तबीयत बहुत खराब थी, उसे पिछले पंद्रह दिन से उल्टियाँ हो रही थी, पर यंश के आने पर ही वो डॉक्टर को दिखाने जा सकी। डॉक्टर को दिखाने पर पता चला कि रमा माँ बनने वाली है। घर में खुशियाँ छा गई। यंश अब हर पल रमा के साथ रहकर उसका ख्याल रखना चाहता था। माँ, मैं रमा को अपने साथ ले जाना चाहता हूँ, डिलीवरी के पहले वो आपके पास आ जाएगी या आप हमारे पास आ जाना, यंश ने माँ से कहा। नहीं रमा कहीं नहीं जाएगी, बच्चा हो जाए तब सोचना साथ ले जाने के बारे में, माँ ने गुस्से में जवाब दिया। रमा को लगा शायद सासू माँ उसको इस हाल में आराम देना चाहती है, इसलिए वो भी मन मारकर उनके इस फैसले से सहमत हो गई। नौकरी या आगे पढ़ाई का ख्याल दिल में रह गया, क्योंकि उस छोटे शहर में नौकरी का कोई ऑप्शन नहीं था और पढ़ाई के लिए सासू माँ ने कहा, जो भी करना बच्चा अच्छे से हो जाए तब करना। रमा दिन रात घर के काम में लगी रहती। सासू माँ को लगता था कि इस हाल में काम करते रहो तो बच्चा स्वस्थ पैदा होगा। वो ये नहीं समझ रही थी कि हर किसी का शरीर एक जैसा नहीं होता। बेचारी रमा हर समय उल्टियाँ करती रहती, पानी की एक बूंद भी नहीं पचा पा रही थी। इसी तरह एक महीना बीत गया। एक दिन रसोई में रोटी सेकते हुए रमा चक्कर खाकर बेहोश हो गई। हॉस्पिटल ले जाने पर पता चला कि ज़्यादा उल्टियाँ होने से उसकी बॉडी में कीटोन्स बढ़ गई। गर्भावस्था में कीटोन्स वैसे भी बढ़ जाते हैं और खाली पेट रहे तो इनका स्तर अधिक बढ़ जाता है, जो घातक हो सकता है और उसको ग्लूकोज की ड्रिप लगानी पड़ी। ऐसा एक बार नहीं, पूरे नौ महीने में दो बार हुआ।
यंश बहुत चिंतित था रमा की हालत देखकर, पर उसे माँ पर भरोसा था कि माँ रमा का पूरा ख्याल रखेगी। रमा के ससुर जी भी उसकी हालत देखकर कुछ दिन उसको मायके भेजने के पक्ष में थे, पर सासू माँ तैयार ना थी। रमा तो जैसे घर के काम सासू माँ के नियम और कायदों के चक्कर व्यू में फंस गई थी। उसके माँ पापा ने उसको अपने साथ लेना चाहा तो उन्हें ये कहकर मना कर दिया गया। हमारे खानदान में पहला बच्चा ससुराल में होता। रमा अपनी सासू माँ की चालाकियां नहीं समझ पा रही थी। हर काम को अच्छे से करना, कभी किसी काम को ना नहीं करना, ये सब उसकी आदत में शामिल था। पर अच्छे होने का ऐसा परिणाम होगा उसको कहाँ पता था। हमारे खानदान में पहला बच्चा ससुराल में होता। रमा अपनी सासू माँ की चालाकियां नहीं समझ पा रही थी। हर काम को अच्छे से करना, कभी किसी को काम को ना नहीं करना, ये सब उसकी आदत में शामिल था। पर अच्छे होने का ऐसा परिणाम होगा उसको कहाँ पता था। जब भी यंश घर आता तो रमा उसको पूरी बात नहीं बता पाती थी जो सब वो भुगत रही थी, क्योंकि यंश हफ्ता दस दिन में एक दिन के लिए घर आता था। रमा उस एक दिन को ऐसी बातें करके नहीं बिताती। रमा के साथ ये देखकर यंश नहीं मानेगा उसकी बात, ऐसा सोचकर ही चुप रह जाती थी। और न ही सभी इस अत्याचार के खिलाफ आवाज़ बुलंद करने की सोच पा रही थी। लड़ाई झगड़ा उसकी आदत में नहीं था। वैसे भी उसको पता था कि बच्चा होने के बाद वो यंश के साथ ही रहेगी, इसलिए सब सह रही थी। यही शायद रमा से गलती हो गई। एक तो सासू माँ को खुद ही रमा का कोई ख्याल नहीं था, दूसरी ओर उनकी सहेलियां भी कुछ कम नहीं थी जो उन्हें बहू को हरकत काम पे लगाए रखने की सलाह देती रहती थी। देखो भाभी, बताई दे रही हूँ, बहू से खूब काम करवाओ करो, आराम मत करवाना बिल्कुल इस साल में, नहीं तो पेट फटवा लेगी। पेट फटवाना से उनका मतलब ऑपरेशन के द्वारा बच्चे की डिलीवरी होने से था। ये रमा की मुंह बोली बुआ सास पड़ोस वाली की आवाज़ थी जो चाय बनाते हुए रमा को किचन में सुन रही थी। कहने को बुआ जी रमा की सेहत का हाल पूछने आई थी। हाँ हाँ जी जी, खूब काम करवाती हूँ मैं, पेट फड़वाऊंगी तो कौन इतने दिन सेवा करेगा इसकी। हमारे ज़माने में तो हम कितना काम करते थे, आजकल तो इतनी सुविधाएं काम ही किया। मैंने बता दिया घर का काम करना बहू का ही फर्ज है, बेटी क्यों मदद करवाए। रमा हंस भी थी सासू माँ के पुण्य विचार सुनकर। वो सोच रही थी कि मैंने तो अपनी तरफ से कोई कमी नहीं छोड़ी आज तक, फिर भी सासू माँ के ये विचार हैं उसके प्रति। रमा को लगा था कि ननद जो उससे बस दो साल ही छोटी है, शायद पढ़ाई के कारण उसकी मदद नहीं करवाती, पर यहाँ तो किसी को भी उसका ख्याल नहीं था। इसी तरह नौ महीने बीत गए। रमा प्यारी सी बेटिया की माँ बन गई और अपने पति यंश के साथ जाकर रहने लगी। कुछ सवाल दिल में लिए तो वो आज ये समझ चुकी थी कि अपने साथ होने वाले अत्याचारों के खिलाफ आवाज़ उठना संस्कारों के खिलाफ नहीं होता। क्या एक औरत होकर भी दूसरी औरत की तकलीफ को समझना संभव नहीं है। क्या जो पहले जमाने में होता आया उनको दोहराना जरूरी है या बदलाना लाना? क्या सभी की बॉडी एक जैसा रिएक्ट करती है? प्रेगनेंसी के दौरान क्या सासू माँ बहू को बेटी की तरह प्यार नहीं कर सकती थी? क्या यंश को अपनी पत्नी को साथ ले जाने के लिए माँ से दोबारा बात नहीं करनी चाहिए थी? क्या यंश की माँ को ये सोचना नहीं चाहिए था कि यंश की माँ की इज्जत करता था, सिर्फ इसलिए हक से अपनी पत्नी को साथ नहीं ले जा पा रहा था? क्या रमा के ससुर जी को अपनी पत्नी का बहू के प्रति सख्त व्यवहार अनुचित लगते हुए भी चुप रहना ठीक था? रमा ने जो कुछ सहा वो सब उसके पूरे अधिकार से यंश को बता देना चाहिए था। हर पर कई बार हम ये सोचकर सब कुछ सह लेते हैं कि जल्दी सब सब कुछ ठीक हो जाएगा, रिश्तों की गरिमा बनाए रखते हैं, पर सामने वाले को लगता है कि उसका रोब चल रहा है। क्या ये भी गलत है? ये कुछ ऐसे सवाल है रमा के दिल में जिनका जवाब आप सभी दे।